आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत वीडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें प्रशन हमार पस यहां पर त्रभुज A B C में ये चोष स्पायर A प्लस कोष स्पायर B प्लस कोष स्कायर C बराभर कोष B कोष C div श्चाव हो तो चिझत करें कि त्रभुज संभा हो है यह यहां परपर सिद्च्च्रण करना है कि त्रभु वैज़ तो थिक है कि अच्थैं 네 कोस बी कोसी कई सीजब लाशिय अब Loud la ज spent कोस्वे क्ई याइवार align Geez sweets तो लॉट आविपन कर然 ये इसे में क्षवेव लॉट करेंगे कि इसे में जैं स्वेवान कर फे दिर नंबर 10 nd प्लस दो पॉस स्क्वाइर सी बराबर दो कोस बी कोस सी प्लस दो कोस सी कोस ए प्लस कोस ए और कोस बी ठीक है यहाँ पर दो आए अब देखो अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर बराबर के यहाँ पर इस तरफ जितनी भी यह सब संग्याएं सब को बराबर के इस तरफ 2 cos square a तो इनको अलग-अलग करेंगे तो देखोंगे हम पर कुछ इस प्रकारत होगा cos square a ठीक माइनस यह हमने अलग-अलग कर देंगे cos square a cos square a 2 है इस लिए तो देखों माइनस में हम 2 cos b cos c और 2 cos c cos a plus 2 cos cos b को सब को परावर के इस्तरफ लाएगे तो देखोंगे हम इसके साथ लिएगे यहाँ पर 2 cos a cos b plus अब लिखेंगे हम cos square b हमने क्या किया कि यहाँ पर 2 cos square ने तो a cos square ने एक को लिख लिए और माइनस में यहाँ पर 2 cos cos b को लिख लिख लिए प्लस में यहाँ पर 2 cos square b है तो A cos square B को लिख दिया अब देखो अब क्या होगा कि A cos square B बचेगा cos square B बचा माइनस देखो यहां से 2 cos B cos C भी इस्तरफ लाएंगे तो 2 cos B cos C अब plus cos square C भी दो हमारे पास 2 है तो 1 यहां लिख देगे तो cos square C ठीके अब देखो प्लस यहां पर cos square C अब इस्तरफ क्या बचा है 2 cos C cos A बचा है तो इज़र लाएंगे बरावर कि इस्तरफ तो माइस हो जाएगा 2 cos C cos A और plus में यहां पर cos square A ठीके अब देखो हम इसके पर चेक कर लेतें देखो cos square A एक और यहां पर दो ठीके बरावर यहां जीलो है और cos square B 1 cos square B 2 यह भी दो होगे और cos square C 1 cos square C 2 ठीके और बागी यहां पर जो RHS में था उन सभी कों परावर के इस तरफ लिया है सब यहां पर negative में होगे अब देखो यहां पर क्या होगा इसा करने की वज़ाई यह है हमारी कि यहां पर A square minus 2AB plus B square का सूत्र बन जाएगा तो देखो यहां पर cos A minus cos B का square बन ग जाएगा प्लस यहां पर cos B minus cos C का whole square और प्लस यहां पर cos C minus cos A का whole square बराबर 0 ठीक है अब देखो हमें यहां पर इस समिकरन में यह साफ साफ दिखरा है कि इस पूरी समिकरन का मान बराबर 0 है तो बराबर 0 मान कब होगा जब यहां पर इसका मान भी 0 हो और इसका भी मान भी 0 हो और यहां पर इस का मान भी 0 ठीक है अब इन तीनों का मान गर 0 होगा तो तो देखो यहां पर समय कऱह कुछ इस प्रकारते ہوगी cos A minus cos B равно 0 त्योंकि यह 0 होगा तब यह 0 होगा इसी प्रकारते यहां पर भी cos B minus cos Cbildung 0 और यहां पर भी कोस C माइनस कोस A बराबर 0 होगा तब ही हमें बराबर क्या मिलेगा इस समय करने में 0 मिलेगा ठीक है अब देखो कोस A माइनस कोस B बराबर 0 मतलब यहाँ पर कोस A बराबर कोस B अगर कोस A और कोस B का मान बराबर है तो मतलब यहाँ पर कौन A बराबर कौन B होगा इसी प्रकारते हैं यहां पर भी कोस B बराबर कोस C तो यहां पर B बराबर C होगा और यहां पर भी कोस C बराबर कोस A तो यहां पर भी C बराबर A होगा मतलग यहां पर तीनों जो कौन है A, B और C यह तीनों क्या है बराबर A बराबर B बराबर C अगर किसी त्रिभुज में तीनों कौन A, B, C बराबर है इसका मतलग वो त्रिभुज क्या है संभाव त्रिभुज है क्योंकि सम्भावत रुबहिं क्या होता, तीनों पॉन बरावर रुपने ठीक है, यह में सिद्ध करना था, जड़ने बार विसे लेकर नीट आयएटी जेई वो एडवांस के लेवल तक, एक करोड से जादा चातरों का भरोज़ा, आज ही डाउनोड करें डाउट्नेट आप यह वत्चाप करें अपने सारे डाउट्स आच चारसो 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 पर